Hello everyone, welcome to Nita Ahir recipe vlog. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाले हूँ बहुत ही अच्छी और टेस्टी सब्जी जो आपने पहले कभी नहीं बनाई होगी। तो आज मैंने यहाँ ले लिया है 500 ग्राम टिंडा, उसे हमारे यहाँ टिंडोरा बोलते हैं। तो बस टिंडा को मैंने अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है और अब हम उसको काट लेंगे लंबे लंबे शेप में। तो मैंने यहाँ सारे टिंडोरा को अच्छे से काट लिया है, आप देख सकते हैं। वैसे तो टिंडा की सब्ज़ी ज़्यादा अच्छी नहीं लगती है, लेकिन आज जो मैं बनाऊंगी ना इसी तरीके से आप बनाएंगे तो बहुत ही अच्छी और टेस्टी लगेगी और घर में सभी को बहुत पसंद आएगी। तो बस यहाँ हमारा दूध जो है वो गर्म हो चुका है, साइड में ले लेती हूँ। और आज यहाँ मैं यहाँ दोपहर का खाना बना रही हूँ। तो आज खाने में बनने वाला है सब्जी और रोटी, दाल चावल नहीं बनाएंगे। तो गैस ऑन करके कढ़ाई रख देंगे और तेल गर्म होने के बाद इसमें सारे जो टिंडोरा है वो डाल देंगे और धीमी आंच पे हमें इसको एकदम सॉफ्ट होने तक पकाना है। हमें इसमें पानी नहीं डालना है, बस ऐसे ही तेल में इसको फ्राई करेंगे और थोड़ी थोड़ी देर के लिए इसको चलाते रहेंगे। और इसमें थोड़ा सा इसे स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। नमक डालने से हमारे जो टिंडोरा है बहुत ही जल्द सॉफ्ट हो जाएगा। तो बस यहाँ हमारा जो टिंडोरा है अच्छे से फ्राई होता है। थोड़ी थोड़ी देर के बाद हम उसको चलाते रहेंगे। तब तक हम रोटी के लिए आटा गूंद लेंगे। तो मैंने यहाँ आटा ले लिया है और यहाँ हमारा आटा बनके तैयार हो चुका है और यहाँ हमारा टिंडोरा भी अच्छे से फ्राई हो चुका है। आप देख सकते हैं इसका कलर थोड़ा सा ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ी सी हल्दी, मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और दो चम्मच डाल देंगे बेसन का आटा। और मसाले हमें इसमें कुछ नहीं डालना है, बस मसाले को अच्छे से मिला देंगे और आधे मिनट के लिए ऐसे चलाकर पकाएंगे। तो यहाँ हमारे मसाले जो है अच्छे से पक चुके हैं। अब हम गैस को बंद कर देना है और गैस बंद करने के बाद इसमें हम डालेंगे दही। एक कप एक कप दही डालना है इसमें। दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। गैस बंद के इसीलिए डालेंगे क्योंकि जो हम चालू गैस चालू रख के हम दही डालेंगे तो हमारा जो दही है वो सारा पानी पानी हो जाएगा। तो बस यहाँ मैंने यहाँ एक कप दही डाल दिया है और अच्छे से मिला देंगे और फिर से गैस ऑन करके इसको पकाएंगे तो इसमें पानी नहीं निकलेगा और हमारी सब्जी जो है और एक दूसरे के साथ जुड़ी रहेगी। तो बस यहाँ मैंने गैस ऑन कर दिया है। लास्ट में इसमें डाल दिया है सब्जी का मसाला आधे चम्मच जितना और अच्छे से मिला देंगे। तो यहाँ हमारी एकदम थोड़ी सी खट्टी और चटपटी सब्जी बनके तैयार हो चुकी है। ये सब्जी खाने में बहुत टेस्टी लगती है। आप एक बार ट्राई करना, आपके घर में सभी को बहुत पसंद आएगी बेसन और दही वाली सब्जी।
तो यहाँ हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। अब हम उसको गर्मा गर्म फुल्का रोटी के साथ परोसेंगे। तो बस यहाँ मैंने फुल्का रोटी भी बना ली है। इसमें थोड़ा सा घी लगाकर ऐसे दोनों रोटियों में घी लगा देंगे और साथ में ले लेंगे सब्ज़ी, थोड़ा सा सलाद ले लेंगे और दही ले लेंगे। तो फ्रेंड्स, आज का ये लंच आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much कि आपने मेरी वीडियो एंड तक देखा। फिर आएंगे ऐसे ही एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।